दिनांक 04-08-2022 दिन गुरुवार को बक्सर जिले के मुफ़्सील थाना अंतर्गत पंडितपुर गांव के खेत में पटवन कर रहे किसान को दबंगों ने डंडे और पिस्टल के निचले भाग से जानलेवा हमला करते हुए लहूलुहान कर दिया। वहीं दबंगों द्वारा किसान को जान से मारने की धमकी भी दी गई। किसान ने जब चिल्लाना शुरू किया तो किसान की आवाज सुन मौके पर पहुंचे आसपास पटवन कर रहे लोगों ने दबंगों से किसान की जान बचाए। वहीं स्थानीय लोगों ने किसान को सदर अस्पताल बक्सर में इलाज हेतु ले गए, जहां इलाज के दौरान किसान की हालत संतोषजनक बताई गई। वहीं सदर अस्पताल के डॉक्टरों ने किसान को बेड रेस्ट करने को बोला है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मुफ़्सील थाना क्षेत्र के पंडितपुर गांव निवासी किसान सुरेश मिश्रा बीते बुधवार को अपने खेत पर पटवन कर रहे थे। तभी गांव के ही 6 दबंगों ने खेत के रास्ते पर गए और खेत में भरा पानी को अपने खेत के तरफ करना शुरू कर दिया। जब किसान ने उन्हें रोका तो दबंगों ने किसान सुरेश मिश्रा को जान से मारने की नीयत से डंडा से हाथ से व पिस्टल के निचले भाग से हमला कर लहूलुहान कर दिया। बगल में पटवन कर रहे किसान ने शोर गुल सुना तो किसान सुरेश मिश्रा को बचाने के लिए दौड़ा। तभी दूसरे किसान को आता देख वे छह दबंग मौके से भाग खड़े हुए। खेत में गिरे किसान सुरेश मिश्रा को आसपास के लोगों ने बक्सर स्थित सदर अस्पताल लेकर गए, जहां पर डॉक्टर ने इलाज के दौरान बताया कि घायल किसान को अंदरूनी चोट लगा है। परिजनों को बताया। वहीं पंडितपुर निवासी किसान सुरेश मिश्रा ने अपने परिजनों के साथ थाने पर गए और लिखित आवेदन दिए, लेकिन अभी तक प्राथमिक दर्ज नहीं हो पाई है। ज्ञात हो कि उक्त घटना से संबंधित आवेदन पत्र को थानाध्यक्ष ने रिसीविंग तो किए, परंतु 24 घंटे होने के बावजूद भी पीड़ित का प्राथमिकी दर्ज नहीं हो पाई है। लगता है थानाध्यक्ष भी दबंगों से डर रहे हैं। वहीं जब इस घटना की जानकारी 11 के संवाददाता को मिली तो सूचना मिलते ही उक्त घटना स्थल पर पहुंच पूरी घटना की जानकारी प्राप्त करते हुए घटना स्थल पर मौजूद किसान जो कि सुरेश मिश्रा को दबंगों से बचाया था, वे सभी किसान ने मिलकर संवाददाता के कैमरा के सामने आकर घटना की सारी जानकारी दिए। जब संवाददाता स्थानीय थानाध्यक्ष से बात की तो थानाध्यक्ष के द्वारा इस मामले को गंभीरता से नहीं लिया गया। वहीं जब 11 के संवाददाता ने इस घटना से संबंधित थानाध्यक्ष से जानकारियां लेने हेतु शाम कॉल के माध्यम से बातचीत करने के दौरान पूछा गया कि पीड़ित के द्वारा जो दबंगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई थी उसकी कांड संख्या बताए तो थानाध्यक्ष ने कहा कि मैं थाना में नहीं हूं, कांड संख्या थाना में मिलेगा मुंशी के पास, और थानाध्यक्ष ने फोन कट कर दिया। ऐसे पुलिसकर्मी पे किस तरह का उम्मीद और विश्वास करें। पूछती है जनता, क्या थानाध्यक्ष अमित कुमार को पत्रकारों से बात करने में शर्म आती है या थानाध्यक्ष अमित कुमार दबंगों से मिले हैं जो उक्त घटना से संबंधित जानकारियां देने से पीछे हट रहे हैं, जो खबरों में लिखे जाने थे। वैसे अगर मौके पर खेत में काम कर रहे किसान नहीं पहुंचते तो वे दबंग लोग किसान सुरेश मिश्रा के साथ अनहोनी भी कर सकते थे। आसपास के किसानों ने बोला कि अगर हम लोग नहीं होते तो वे लोग मिश्रा जी के साथ कुछ भी कर सकते थे। पूरे गांव जवार में वे लोग दबंगई करते रहते हैं। स्थानीय पुलिस प्रशासन की लापरवाही का हद है कि आए दिन इन दबंगों की दबंगई बढ़ती जा रही है। पीड़ित के परिजनों का कहना है कि स्थानीय मुफ़्सील थाना में कॉल करने के बाद भी कॉल नहीं उठता है। आखिर स्थानीय पुलिस क्यों कुछ नहीं कर पाती है इन दबंगों के साथ? ऐसे थानाध्यक्ष जब तक रहेंगे हम सभी को परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। आज हमारे परिवार के सदस्य के साथ घटना घटा है तो कल किसी और के साथ हो सकता है। आखिर प्रशासन क्यों चुप बैठी है? स्थानीय थानाध्यक्ष की लापरवाही कहे या दबंगों का दबंगई, जिसका कारण पुलिस प्रशासन कुछ नहीं कर पाती है। दिन प्रतिदिन इन दबंगों का वर्चस्व बढ़ते जा रहा है।